हेलो एवरीवन, मैं मिथुन सिंह स्वागत करता हूं आप सभी का। आशा करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। इसमें टॉप 50 जीके के जितने भी सम्मान या फिर पुरस्कार मशहूर व्यक्तियों या फिर किसी भी चर्चित व्यक्ति को दिया गया है, इस वीडियो में पूरी डिस्कस कर दी जाएगी। और ये जो भी क्वेश्चंस है ना, टॉप 50 क्वेश्चंस, इसे पेन पेपर पर जरूर नोट डाउन कर लीजिएगा। एग्जाम में आपको यहाँ से एक क्वेश्चन तो एटलीस्ट एग्जाम में देखने को मिलेगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। उससे पहले आप लोगों को बता दूं मैं, ये एक्सप्लेनेशन वाली वीडियो नहीं होगी, सिर्फ फैक्ट के अकॉर्डिंग जो है, जो भी पुरस्कार या सम्मान जिन लोगों को दिया गया है उनकी फ़ोटो सामने रख दी जाएगी। तो चलिए शुरू करते हैं वेरी फर्स्ट क्वेश्चन के साथ। हाल में ही किसे यूनेस्को शांति पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया है? तो आपको बताना है उनका नाम क्या है, एंजेला मर्कल या फिर बाइडन, नरेंद्र मोदी या फिर व्लादिमीर जेलेंस्की। आपको पता है यूक्रेन के ये क्या है, राष्ट्रपति हैं अभी। तो फिलहाल जो राइट आंसर होगा, यहाँ से आप फोटो देख रहे होगे और आपको पता चल चुका होगा, ये है एंजेला मर्कल जो कि जर्मनी की पहले चांसलर रह चुकी है, यानी कि ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, कर्नाटका सरकार ने किसे 2022 के लिए कर्नाटक रत्न के पुरस्कार से या फिर अवार्ड से सम्मानित किया है? यश को, ध्रुव सरजा को, पुनीत राजकुमार को या चिरंजीवी सरजा को? तो देखिए इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा पुनीत राजकुमार। और इनके भी हार्ट अटैक से हाल में ही निधन इनका हो गया था पुनीत राजकुमार का। भगवान इनके आत्मा को शांति दे। सी राइट आंसर आपका होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। सितंबर 2022 में 2021 के लिए, देखिए एक साल पहले का ये अवार्ड है, राष्ट्रीय लता मंगेशकर सम्मान किसे दिया गया है? यहाँ से ऑप्शन देख सकते हो, आनंद मिलिंद, रमेश सिंह, शैलेंद्र सिंह या फिर कुमार सानू को। नाइन्टीज़ वाले जो भी लड़के होंगे उनको पता होगा कुमार सानू की क्या पर्सनैलिटी थी और उनके गाने कितने पॉपुलर हुआ करते थे। राइट आंसर आपका ऑप्शन डी होगा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। वेस्टइंडीज के किस खिलाड़ी को पाकिस्तान ने सितारा पाकिस्तान से सम्मानित किया है? ये पाकिस्तान का एक सम्मान है, किस खिलाड़ी को दिया गया है? Ramnaresh Sarwan, Dwayne Bravo, Darren Sammy या फिर क्रिस गेल को? तो देखिए इसका जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन सी डैरन समी। यहाँ से आप इनकी फोटो भी देख पाओगे, जो क्रिकेट देखते हैं उनको पहचान में ये आ भी रहे होंगे। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। मिस वर्ल्ड वाइड 2022 का खिताब किसने जीता है? तो यहाँ से आप देख लीजिए, श्रुतिका, वैदिकी डोंगरे, रोशनी रजाक या फिर खुशी पटेल ने। तो देखिए इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि खुशी पटेल इसका राइट आंसर हो जाएगा। फाइव के साथ आपको जाना था। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। इनमें से किसे टेम्पलटन पुरस्कार 2022 प्रदान किया गया है? तो देखिए जो मैं राइट आंसर है वो बता देता हूं आप लोगों को। राइट आंसर हो जाएगा फ्रैंक विलजैक, यानी कि डी ऑप्शन आपका राइट होगा। यहां से आप इनकी फोटो भी देख पाओगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। मिस वर्ल्ड 2021 का खिताब किसने जीता था? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो खैर ऐसा समझ लो कि एग्जाम किसी ना किसी शिफ्ट में तो आ ही जाएगा। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? कैरोलिना बिलास्कवा, यानी कि डी इसका क्या होगा? राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। फेमिना मिस इंडिया 2022 किताब जो है किसने लिखा है? ये बुक का नाम है फेमिना मिस इंडिया 2022, इसको किसने लिखा है? हरनाज कौर संधू ने, सिनी सेठी ने, या फिर सुमन राव ने, या फिर टोनी सिंह ने? तो देखिए इसका जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा सिनी सेठी के द्वारा ये बुक लिखी गई है। ऑप्शन बी आपका राइट आंसर होगा। यहाँ से आप हरनाज संधू की फोटो देख सकते हो, ये बुक इन्हीं के ऊपर लिखी गई है, लेकिन लिखा किसे है? सिन्नी सेठी ने, यानी कि ऑप्शन बी होगा। यहाँ से आप बुक की फोटो भी देख सकते हो। चलिए आगे बढ़ते हैं। मिस यूनिवर्स 2021 का खिताब किसने जीता? अभी तुरंत मैंने आप लोगों को बताया था, हरनाज संधू इनका क्या है? राइट आंसर है। नाइन का ए करेक्ट हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। किस नेता को लिबर्टी मेडल 2022 से सम्मानित किया जाएगा? लिबर्टी मेडल से जो है सम्मानित कर पाने वाले नेता कौन होंगे? जो बाइडन, जेलेंस्की, एंजेला मर्कल या फिर नरेंद्र मोदी? तो देखिए इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा यूक्रेन के जो प्रेसिडेंट हैं जिनका नाम है व्लादिमीर जेलेंस्की, इनको ये सम्मान दिया जा रहा है। बीस का राइट आंसर होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। किसे हिंदी भाषा में साहित्य अकादमी युवा पुरस्कार 2022 दिया जाएगा? क्षमा शर्मा, भगवंत अनमोल, आशीष पुरोहित या श्रुति कानिटकर? तो देखिए इसका जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा भगवंत अनमोल। यहाँ से आप इनकी फोटो भी देख सकते हो। इन्हीं को ये युवा जो साहित्य अकादमी का पुरस्कार है 2022 के लिए दिया जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। कितने बच्चों को प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया है? तो टोटल बच्चों की संख्या बतानी है आपको यहाँ पे। तो टोटल बच्चों की संख्या हो जाएगी 50 बिल्कुल नहीं, 40 बिल्कुल नहीं, 60 बिल्कुल नहीं, यानी कि राइट आंसर क्या हो जाएगा? 29, ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ से आप पीएम मोदी की भी फोटो देख सकते हो और बच्चे को अगर आप काउंट करोगे तो ये जो नंबर आएगा ना बच्चों की वो 29 ही आएगी। चलिए आगे बढ़ते हैं। नौसेना प्रमुख एडमिरल सुनील लांडा किस देश ने उनको मेरिटोरियस सर्विस मेडल से सम्मानित किया है? आपको बताना उस देश का नाम। तो देखिए इसका जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा क्या? अमेरिका बिल्कुल नहीं, मलेशिया नहीं, इंडोनेशिया नहीं, राइट आंसर होगा आपका सिंगापुर, यानी कि ए ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। वर्ष 2022 में किसे फोटो पत्रकारिता श्रेणी में रामनाथ गोयनका पुरस्कार 2019 मिला हुआ है? उस व्यक्ति का नाम आपको बताना है। तो देखिए शिव सहाय सिंह, सुनील कुमार महापात्रा, आनंद कुमार, जिसान अ लतीफ़, किसको ये पुरस्कार मिला हुआ है? यहाँ से आप इनकी फोटो भी देख पाओगे और इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा जिसान अ लतीफ़, यानी कि ए इसका राइट आंसर होगा। यहाँ से आप इनकी फोटो भी देख पाओगे। चलिए आगे बढ़ते हैं।
जनरल बिपिन रावत को मरणोपरांत कौन सा पद्म पुरस्कार दिया गया है? पद्म विभूषण, पद्म भूषण, पद्मश्री या फिर भारत रत्न? तो देखिए इसका जो करेक्ट आंसर है, इनको पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया है। जनरल बिपिन रावत के हेलीकॉप्टर में क्रैश हो जाने की वजह से इनकी मृत्यु हुई थी। यहाँ से आप बिपिन रावत की फोटो भी देख सकते हो। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। सितंबर 2022 में बावनवां दादा साहेब फाल्के पुरस्कार किसे दिया गया है? रजनीकांत, आशा पारेख, देविका रानी या फिर अंजलि अरोड़ा को? तो देखिए इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा आशा पारेख। क्या होगा राइट आंसर? आशा पारेख। यहाँ से आप आशा पारेख की फोटो भी देख सकते हो, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। निम्नलिखित में से किसे इकतीसवें सरस्वती सम्मान से सम्मानित किया गया है? उस व्यक्ति का नाम आपको बताना है। प्रोफेसर राम दरस मिश्र, डॉक्टर शरण कुमार लिमांडे या फिर डॉक्टर के शिवा रेड्डी। तो देखिए इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा option number A, professor Ram Daras Mishra को ये सम्मान दिया गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं। चौंसठवें ग्रैमी अवार्ड 2022 में एल्बम ऑफ द ईयर किसे सम्मानित किया गया है? एल्बम 2022 जो है सबसे पॉपुलर था और इसे सम्मानित किया गया है। आपको बताना है वो एल्बम का नाम क्या है। तो देखिए फॉकलोरे, गोल्डन आवर या रेड बॉन या फिर वी आर. तो देखिए इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा D, V R is the right answer. चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। हाल में ही किसे चमेली देवी जैन पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो देखिए Neelam Sharma, wait a minute, Neelam Sharma, Priyanka Dubey, Neetu Singh या फिर आरिफा जोहरी। तो देखिए इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा option number D, Arifa Johari, यानी कि डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ने से पहले आप लोगों को बता दूं, अगर आप केबीएस के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर को लेना चाहते हो पीआरटी, टीजीटी, पीजीटी के लिए 99 में ये अवेलेबल है। 399 में आप मेरे हैंड रिटन नोट्स एक्वायर कर सकते हो, जो कि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ से मेरी ईमेल आईडी और इंस्टा आईडी देख लो, जिन्हें चाहिए होगा वो मेल या इंस्टा पे मैसेज कर सकते हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। किसे विश्व खाद्य पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया है? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? यहाँ से देख लीजिए, मनीष जोशी नहीं, रतन लाल बिल्कुल नहीं, शकुंतला हरक सिंह ये भी नहीं होगा। राइट आंसर आपका होगा डॉक्टर सिंथिया रोसेजन जविक, यानी कि एस का राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ से आप इनकी फोटो भी देख सकते हो और फोटो से आपने जो है पता भी लगा लिया होगा, यही इसका राइट आंसर होगा। किसे व्यक्तिगत श्रेणी में कुष्ठ रोग के लिए अंतर्राष्ट्रीय गांधी सम्मान पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो देखिए इसका जो राइट आंसर होगा वो ऑप्शन ए नहीं होगा, बी भी नहीं होगा, सी भी नहीं होगा, डी यानी कि डॉक्टर भूषण कुमार को राइट आंसर के रूप में आपको चुनना था। चलिए आगे बढ़ते हैं। चौहत्तरवें प्राइम टाइम एमी अवार्ड में जो बेस्ट ड्रामा सीरीज है उसे किसे अवार्ड, ये जो अवार्ड है किसे दिया गया है? द क्राउन को, टेड लासो को, सक्सेशन को या फिर हैक्स को? तो देखिए इसका जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि हैक्स को ये जो है अवार्ड मिला हुआ है। D is the right answer. चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर, और, और हैक्स की जो है फोटो भी आप यहाँ से देख सकते हो, जिन्हें देखना हो वो देख सकते हैं। आगे बढ़ते हैं। हाल में ही किसे निर्मला देशपांडे शांति पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया है? मनोज पांडे, तेज कौल, प्रभात भट्ट पटनायक या फिर अमर मित्रा को। तो देखिए जैसे ही आप ना इसको थोड़ा सा ट्रिक कर सकते हो, देश पांडे में पांडे आ रहा है तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा, मनोज पांडे। मैं सिर्फ ये निमोनिक्स बता रहा हूँ, ऐसे ट्रिक से याद करने की ज़रूरत नहीं होती है, लेकिन फिलहाल इस ऑप्शन में जो है ऑप्शन डी आपका करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं और फाइनली पुष्पा फिल्म की यहाँ पे बात आ ही चली है। पुष्पा यहाँ पे जो है तमिल में लिखा हुआ है। दादा साहब फाल्के अवार्ड 2022 में फिल्म ऑफ द ईयर का अवार्ड किसे मिला है? तो बिल्कुल सही है, पुष्पा द राइज को यह अवार्ड मिला हुआ है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हाल में ही किसे डॉक्टर सी नारायण रेड्डी राष्ट्रीय पुरस्कार राष्ट्रीय साहित्य पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया है? तो देखिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, प्रतिभा रे, यानी कि बी ऑप्शन के साथ आपको जाना था। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। किसे 2022 के लिए पुलित्जर अवार्ड से सम्मानित किया जाएगा? पुलित्जर अवार्ड जो है वो पत्रकारिता के क्षेत्र में दिया जाता है। तो देखिए अदनान आबिदी को ये अवार्ड दिया गया है पुलित्जर अवार्ड से। आगे बढ़ते हैं। आईफा 2022 में किसे सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार मिला हुआ है? तो यहाँ से आपने फोटो देख ली होगी और आंसर भी आपको पता चल चुका होगा, विक्की कौशल, ऑप्शन सी इनका राइट आंसर है। विक्की कौशल की शादी कैटरीना कैफ से हाल में ही हुई है। आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, फ्रांस के सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार Knight of the Legion of Honour से किसे सम्मानित किया गया है? तो देखिए इसका जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा स्वाति पीरामल, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा। और यहाँ से आप इनकी फोटो भी देख सकते हो स्वाति जी की। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। रमन मैग्सेसे पुरस्कार 2022 में किसे दिया गया है? ये एशिया का नोबेल पुरस्कार भी माना जाता है, याद रखिएगा। फिलीपींस के पूर्व राष्ट्रपति मैग्सेसे थे, रमन मैग्सेसे, उन्हीं के सम्मान में यह अवार्ड दिया जाता है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ये तीनों लोगों को, यहाँ से आप फोटो भी देख पाओगे, इन तीनों लोगों को जो है रमन मैग्सेसे अवार्ड मिलेगा। आगे बढ़ते हैं। किसने हाल में ही मिस डीवा यूनिवर्स 2022 का खिताब जीता है? तो देखिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, दिविता राय, यानी कि ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। हाल में ही किस भारतीय लेखिका को हरमन कैस्टर्न पुरस्कार 2022 दिया गया है? तो देखिए इसका जो राइट आंसर होगा 31 का वो हो जाएगा option number D, Meena Kandasamy. D is the right answer. चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। किसने प्रतिष्ठित पुरस्कार दूसरा जो वार्षिक है I U N C N U C P A international ranger award जीता हुआ है? किस पार्क को ये अवार्ड दिया गया है? तो देखिए इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा औरंग नेशनल पार्क, यानी कि ऑप्शन डी आपका करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़े उससे पहले एक क्वेश्चन पूछना चाहता हूं, अगर आपको इस तरह की सीरीज और भी देखनी है, सम्मान पुरस्कार को लेकर हो या फिर किसी अवार्ड को लेकर हो, गोल्ड मेडल को लेकर हो, तो नीचे पार्ट टू जरूर कमेंट कर दीजिएगा ताकि इसके ऊपर अलग से एक और वीडियो बनाई जा सके। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, किस भारतीय को यूएन के सर्वोच्च पर्यावरण पुरस्कार चैंपियंस ऑफ द अर्थ 2022 से सम्मानित किया जाएगा? तो देखिए ये अवार्ड जो है जाएगा पूर्णिमा देवी वर्मन को। यहाँ से आप इनकी फोटो भी देख सकते हो। ए ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। हाल में ही किसे जेसी डैनियल अवार्ड 2022 से सम्मानित किया जाएगा? तो यहाँ से आप फोटो देख लीजिए, के पी जो कुमारन है ये इनका राइट आंसर है। ऑप्शन ए के साथ आपको जाना था। चलिए आगे बढ़ते हैं इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। गोल्डन ग्लोबल अवार्ड 2022 में किसने बेस्ट फिल्म यानी कि ड्रामा के क्षेत्र में ये अवार्ड जीता है? तो देख लीजिए the power of the dog यानी कि ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। कुत्ते के पावर के बारे में ये मूवी है। आगे बढ़ते हैं। 2022 में पहले लता दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? नरेंद्र मोदी, यानी कि ए आपका क्या है, करेक्ट आंसर है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। वर्ष 2022 के लिए Laureus sportsman of the year किसे दिया गया है? तो देखिए इसका जो करेक्ट आंसर होगा मैं सिर्फ वो बता देता हूँ, मैक्स इसका राइट आंसर हो जाएगा। ए के साथ आपको जाना था। चलिए आगे बढ़ते हैं। हाल में ही किसे पहले बंगला अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो फोटो आपने देख ली होगी और आपको पता ही होगा ये ममता बनर्जी की फोटो है, पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री। हाल में ही किसने मिस अर्थ इंडिया 2022 का अवार्ड जीता है? तो देखिए वंशिका परमार, यानी कि ऑप्शन सी आपका क्या होगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। सी के साथ आपको जाना था। आगे बढ़ते हैं। सड़सठवें फिल्म फेयर अवार्ड में बेस्ट मूवी का अवार्ड जो है किसे मिला है? शेरशाह को। यहाँ से आपने फोटो भी देख ली है तो आगे वाले ऑप्शन को देखने की जरूरत नहीं है, ये आपका राइट आंसर होगा। तिहत्तरवां जीडी बिड़ला पुरस्कार 2021 से किसे सम्मानित किया जाएगा? उस व्यक्ति का नाम आपको बताना है। तो नारायण प्रधान जो है इनको ये अवार्ड दिया जाएगा। बी आपका राइट आंसर है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। 2022 को किसने बुकर पुरस्कार 2022 जीता है? बुकर, बुकर प्राइज जो है किसे मिलने वाला है? तो देखिए इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सेहान करुणा तलिका, ये जो है श्रीलंका के राइटर हैं। डी इसका राइट आंसर होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। किसे अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया है? एक और महिला है जिनको सम्मानित किया गया है और ये है गीतांजलि श्री, इंडिया से है, आती है और इनकी एक बुक जो रेत समाधि है उनको ये अवार्ड मिला हुआ है। आगे बढ़ते हैं। वर्ष 2022 के लिए संतावना संताव जो फिफ्टी सेवन्थ है ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। आपको बताना है किसे? तो दमा जो दामोदर मौजी हैं, यानी कि सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ से आप इनकी पिक्चर भी देख सकते हो। आगे बढ़ते हैं। हाल में ही सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार 2022 दिया गया है। आपको बताना है किसे ये पुरस्कार दिया गया है। तो देखिए इसका जो राइट आंसर होगा प्रोफेसर विनोद शर्मा को ये अवार्ड मिला हुआ है। 2022 में किसने मिस इंडिया यूएस 2022 का खिताब जीता है? तो देखिए इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि जो आर्य वालेकर हैं उन इनको जो है इस पुरस्कार से सम्मानित किया गया है, इन्होंने ये खिताब जीता है।
किस भारतीय मूल के नोबेल विजेता को ब्रिटेन के ऑर्डर ऑफ मेरिट पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा? उस व्यक्ति का नाम आपको बताना है। तो देखिए इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा option number D, Venki Ramakrishnan को ये अवार्ड से सम्मानित किया जाएगा। यहाँ से देख लीजिए क्वेश्चन नंबर 48 और 49, ये दो क्वेश्चंस हैं, ये 49 ये रहा। ये दोनों क्वेश्चंस के आंसर आप लोगों को नीचे कमेंट सेक्शन में देना है, नहीं पता तो गूगल करके इसके आंसर जरूर दे दे। और जाते जाते फिर से दोहरा दूं, 399 में आप मेरे हैंड रिटन नोट्स एक्वायर कर सकते हो, 99 में प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर। यहाँ से मेरी ईमेल आईडी और इंस्टा आईडी आप देख सकते हो। वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। Have a good day.